हलो आप जैसा के आप सब जानते हैं कि हमारे ACCA के एक्जाम जो है वो नियरवाय हैं तो इसी के लिए स्टुडेंट्स काफी परिशान हो रहे होते हैं इस पर्डिकलर टाइम में मैं अपनी एक लाइफ का एक पर्सनल किस्सा बता के आप सब स्टुडेंट्स को एक लिस्ट मोटिवेट करूं के डोंट लूज होप इन दिस पर्डिकलर टाइम क्योंकि यह जो लास्ट टेन देज उफ रिविजिन होते हैं इसी में ही डिसाइड किया जाता है के वैदर यह तो यह किस्टा है मेरे आइसीएड डव्यू के एक्जाम का जो के हमारा सबसे फर्स एक्जाम होता है इस कॉर्परेट छाया तो कहा जाता है उस पर्टिकलर एक्जाम का पासिंग रेशो काफी मिनिमल सा है और इन पाकिस्तान यह तीन एक्जाम ही होते हैं सी आर एस्पीम के स्टड़ी अब जो सिया का एक्जाम था वह मैंने दिया था जैसे ही कोविट का जो एक रिहाबिलेशन हुई थी आफकर कोविट और सब लोग जो है वह अपनी एक नॉर्मल लाइफ में आना शुरू हुए थे तो ही आई डिसाइड़ टू पर्शू आइसीएड अचा हम क्योंके कॉर्परेट वर्ड से तालुक रखते हैं तो आप सब को बता है कि एक ही लैपटॉप होता है और उस लैपटॉप पे आपकी फिंगर मसल्स में हर जीज सेव होती है तो अबिसली आई वुड लव तो प्रिफर तू सॉल्दा एक्जाम और मैं तो जैसे ही मैंने अपना रिमोर्ड इमिजलेशन बुक किया तो आपका एक्जाम होगा और आपने अपने रूम को इस तरह रखना है पूरी इंस्ट्रक्शन आई तो कर तो स्टोरी शॉर्ट मैं जो है वो अपने एक्जाम की बात करता हूं कि जो भी वो प्रिकॉशन थी स सब चीजें थी सिस्टम चेकता सबत कर दिया नवंबर शिक्स और सेवेथ माइट थी कि मैं अपने घर पर ही था वहां पे मैंने अपना एक्जाम जो है वो और प्रॉक्टर आपके सामने बैठा होता है और वो आपको देख रहा होता है और उसके साथ साथ जो है वो आपने दो केमरा जोन करने होते हैं अचा हमारे लैपटॉप से बैटरी टाइमिश आपको बदा है कि ग्जाम होता है साधे तीव धिंटे का लेकिन बैटरी टाइमिक इतनी होती है तो हमें चारजर चैनेक करने की इजाज़त थी कि आप चारजर कर सकते हो जैसे ही मैंने प्रॉक् अपना इस्टार्ट कर दिया है यह रिमोट प्रॉक्टर मेरे सामने बैठा है और लाइट चली गए उस वक्त आप एक स्टूडेंट हो कि आप एक स्टूडेंट की जरह वाक दिल की आहट सुनने कि उसमें क्या बात है क्या सोच रहा होगा और उसको अपना कॉर्परेट है कैसे करेगा क्या करेगा हमारे गर में क्योंकि यूपीएस था तो काफी हद तक बैटरी तो आन रही उसकी देखा जाए तो पंखा स्लो चलता रहा लाइट चलती रही तो इसलिए प्रॉक्टर को भी को इस्यू नहीं हुआ बट यूपीएस में अपना लैट्टॉप चा अगर मैं बीच में किसी तरह और प्रॉक्टर करते हैं तो आप यह सारी चीज़ है ना अपनी आईसे डवल्यू को बताना मेरा गाम है आपको देखना पेबर लगते रहा हूँ मैंने बोला कि अगर मैं बीच में किसी तरह आउन करूँ किसी तरह आउफ करूँ कोई लाइट सोर्स अरेंज करूँ या पूछ करूँ नहीं बोला आपको जो करना है करो आप जैसी बंद करोगे उसके बाद आउन करोगे तिल था टाइम और बीं ग्रांटेड आपका अगयां मैं आदा गंडा को चुका था, अख कर्ती रहे करते रहे करते रहे रहे करते रहे अब बार बार देख रहा है जो है तो हो पार नहीं रही जाते है और तो तो घंटे कोई हो गए लीपोड़ घ्ट जो है मेरा पेपर मेरे खाल से 60 मार्क्स या इसका जो है वो कुछ सॉल्ट हुआ था क्या करें क्योंकि बैटरी भी डाउन है यूपीएस भी जाने वाल है मेरे माइड में एक आइडिया आगया अपना लैपटॉप बन करो मेंज विंडोस शट्टाउन करो और स्क्रीन शट्टाउन करो और फॉरल से कहीं ऐसी जगा था हो जहां पर लाइट चल रही हो या कोई जनेरेटर या इस तरह का जहां से लैपटॉप चार्ड जो सेके तो दो घंटे में मैंने लैपटॉप बन किया मैंने भाई को बोला के भागो हम ऐसी जगा पहुंचे विदिन फाइफ मिनट से एक घर में गए जहां पर जनेरेटर चल रहा था और वहां जाके मैंने अपना लैपटॉप चार्ड किया और वापस आउन किया तो मेरा पेपर प्रटेंट कर लिया ओविसली एस यह ओपन बुप होता है लेकिन उसमें भुक खोल लेका टाइम मैं नहीं होता और मेरे पास तो वैसे ही टाइम शौट था तो मैं कैसे जो है वो खोलता है चीजे रिखता तो जो जितना आता था हम लोग कर सकते थे तो क्योंकियों कियों क अब आप सोचो अब यहां से मैं अपने रिजर्ट तो शेयर करूंगा डोंट वरी लेकिन यह के अब अपनी कहानी बता रहा हूं देखा जाए तो रिपोर्टिंग की बिल्कुल आखरी कदम है यह वाला पेपर जिसको जिसको मैंने ऐसे अट है किया रिखा जाए तो कंद्यूजन यह के यूगाइज डोंट नीट तो स्टॉप इससे आपने सीखा गया के वाटवर अपने अपने एम्स पे अपने अपने अंबिशन पे कॉम्प्रमाइज नहीं करना अपने अपनी महनत अगर पूरी की है तो आपको उसका अजर गिलकुल मिलेगा वेन अपने अपने प्रॉप्र से पूछा यह जो सारे हलाग हुए इस पर मैं क्या करूं उसमें बोला आप आप इसपेशल कंसीडरेशन रेस करतो क्या आपने पेपर अटेंटिंग में इतनी सारी प्रॉप्लम्स फेस की आप यहां पर सोचें के एक टाइम होता है जब लाइट चली गई थी और आपने पेपर कर भी पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा तो यही यही आपका एक माइंट वेक्टर होता है इनफेक्ट एक आर्टिकल मैं ECCA का पढ़ रहा था तो उसमें उन्होंने साफ साफ यह चीज़ मैंशन की वी थी कि बच्चों को तयारी से ज्यादा उनका जो डर है पेपर का या उनका जो पेपर वाले लास्ट 10 डेज है जिसमें वो अपने आपको लेके चलते हैं वो ज्यादा नुकसान पहुंचाते हैं अगर वो लेस फोकस रहें on exam तो यही एक वीडियो एक message for you guys कि आपके पास I guess 10 और 10 और 11 डेज हैं तो इसमें अपना मुराद हाय रखें एक proper revision planner बनाएं अपने अपने tutor अपने mentor से contact में रह and that's how you will be able to pass. See you all guys. Lafiz.